तो हे गाइस, स्वागत है आपका हमारा प्लेटफॉर्म पर। तो गाइस यहाँ पर आपको आज के इस वीडियो में समझना क्या है कि हमारा जो वैज्ञानिक होते हैं ना, वो आपको क्या होते हैं। तो आपको करना क्या है, आप ध्यान दीजिएगा कि मैं आपको इस वीडियो में यही क्लियर करूंगा कि अगर आपको नहीं समझ पड़ेगी तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिख कर जा सकते हैं। और एक बात याद रखना मेरे प्यारे साथी कि न समझना और न समझना ये आपके ऊपर निर्भर करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वैज्ञानिक लिखा हुआ है। तो वैज्ञानिक का अगर इंग्लिश देखा जाए तो यहाँ पर साइंटिफिक होता है, और अगर हम नाउन के थ्रू देखें तो हमारा साइंटिस्ट होता है। तो वैज्ञानिक को हम इंग्लिश में साइंटिफिक भी कहते हैं और साइंटिस्ट भी कहते हैं, ठीक है। तो अब हम इसका परिभाषा देखते हैं और आप समझने का प्रयास कीजिएगा। बहुत ही परिभाषा जो है बहुत ही सिंपल परिभाषा है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है कि वैज्ञानिक को और भी नामों से हम बुलाते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर लिखा गया है कुशल, और इसके बाद चतुर है, और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं विद्वतापूर्ण है, और इसके बाद है ज्ञानी। ये सब हम नामों से वैज्ञानिक को बुलाते हैं, तो आपको घबरानी नहीं है। इनमें से सभी नामों को हम क्या कहेंगे, वैज्ञानिक कहेंगे। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है कुशल, चतुर, विद्वतापूर्ण और इसके बाद ज्ञानी। क्लियर। तो अब हम समझते हैं इसका परिभाषा, जो कि बहुत ही सिंपल परिभाषा है। आप समझना यार, बहुत ही सिंपल है परिभाषा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या लिखा क्या हुआ है कि वैज्ञानिक वह है। तो आप अगर आपसे ये भी पूछ दिया जाए कि वैज्ञानिक क्या होते हैं और वैज्ञानिक हम किसको कहते हैं, तो आज के इस वीडियो में आपको क्लियर होगा वैज्ञानिक क्या होता है, किसे कहते हैं और क्या समझते हैं। तो ये सब का परिभाषा मैंने यहाँ पर दे दिया है। सबका मतलब एक ही होता है, आपको घबरानी नहीं है, बस आपको जो आता है वही आपको यहाँ पर लिखनी है। तो यहाँ पर आपको देखना क्या है कि वैज्ञानिक वह है जो खोज करता है, ठीक है, या जो अवलोकन करता है, या जो प्रश्न पूछता है, या जो सोचता है, और जो परिश्रम करता है, या जो अनुमान लगाता है ना, और जो वर्गीकरण करता है, वही होता है आपको वैज्ञानिक। तो मेरे प्यारे साथी, यहाँ पर आपको परिभाषा आई कि नहीं आई कि लिखा क्या हुआ है कि वैज्ञानिक वह होते हैं, यानी साइंटिस्ट वह होते हैं जो खोज करते हैं, किसी चीज़ को खोज करते हैं कि यार यह क्या है क्या नहीं है। जैसे अभी कोरोना काल चल रहा है, अगर कोरोना में अगर किसी चीज़ का अगर खोज हो जाता है तो खोज कौन करते हैं, तो वो आपको वैज्ञानिक ही करते हैं। तो जो खोज करता है और जो अवलोकन करता है, जो प्रश्न पूछता है, जो सोचता है, जो परिश्रम करता है और जो अनुमान लगाता है और जो वर्गीकरण करता है, वही होते हैं आपको वैज्ञानिक। और भी सिंपल से देखें तो वैज्ञानिक का जो परिभाषा है मेरे प्यारे साथी कुछ इस प्रकार की है कि यार तलाश करना, किसी भी चीज़ को ढूंढना यानी खोज करना, या ध्यानपूर्वक देखना यानी अवलोकन करना, मेहनत करना यानी परिश्रम करना, अंदाज़ा लगाना कि वह चीज़ कैसा है, और वर्ग के अनुसार उसको विभाग करना यानी बांटना यार यानी वर्गीकरण करना, और विचार करना यानी समझ सकते हैं सोचना, यार विचार करना या चिंता में पड़ना, वही होते हैं आपको वैज्ञानिक। तो वैज्ञानिक का ये भी आपको एक परिभाषा है जो कि आप बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। तो वैज्ञानिक का परिभाषा ये है और जो कि आप आसानी से लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए। और एक और है यहाँ पर जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको वैज्ञानिक समझ आए कि नहीं आए कि वैज्ञानिक जो होते हैं वे आपको क्या होते हैं। तो ये दोनों यहाँ पर हम जो जो यहाँ पर लिखे ये क्या है, वैज्ञानिक है, जो कि बहुत ही सिंपल सी परिभाषा है। तो अगर आपको वैज्ञानिक समझ आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए यहाँ पर वीडियो आज का समाप्त होता है। मिलता है आपका भाई नेक्स्ट वीडियो में और next time. Bye bye, take care, best of luck, बने रहना और जुड़े रहना। और कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है।